तो यहां देखिए हैं खटे मीठे जैम बच्चो का फेवरेट नमस्कार दोस्तों रंजु की जल में आपका स्वागत है कैसे हैं अमीद करते हूं अच्छे में स्वस्त रही हैं मस्त रही है यहां देखिए आधा किलो आम है इसको अच्छे से धुल के इसका छिलका हम उताल हैं और इस तरह इसका जो इसमें गुद्दा है इसको हम काट लेते हैं गाटके निकाल लेते हैं तो सारे आम को हमने काट लिया अब यहां गैस के पास चलिए गैस जलाएं और एक कडाही रखते हैं उसमें हम पानी थोड़ा सा डाल देते हैं और सारे आम को हम इसी में डाल लेंगे कि बीच बीच में इसको इस तरह चलाते रहना है कि बच्चों का फेवरेट चीज है सीजन का आम थोड़ा सा पीलापन हो गया है क्योंकि दो तीन दिन हो गया था तोड़े हुए और यहां देखिए इससे हम इस तरह प्रेश करके देख लेते हैं कि बढ़िया याम का पल्प बन जा रहा है कि नहीं उबल गया अच्छे से कि नहीं तो यहां देखिए परफेट उबल गया याम और इस तरह इसका पल्प बन जा रहा है अब इसको इसी से हम प्रेश करके इस कि इस समय तो स्रीजन हो गया है और बारिस हो जाता तो साय दल साय चाहे दिन बाद रख दीजिए तो इसलिए आम थोड़ा सा हल्का पीला पन हो गया है अब यहां देखिए पल्प मेरा तैयार हो गया है अब इसको हम एक छन्नी के सहारे बरतन में छान लेते हैं इसमें कारेशा जो रहेगा और निकल जाएगा तो इस तरह चमच के सहारे इसको छान लेना है अगर आपको यह लगे कि गाढ़ा जादा है तो थोड़ा साया पतला उसको उतार सकते हैं थोड़ा सपानी और बढ़ा दीजिए और देखिए कितना पर्फिक्ट आम छना के तयार हो गया अब यहां देखिए कडाही हम फिर है और यहां देखिए एक मिनट पकाने कब समस्टी डाल देते हैं कि प्रहों और एक चम्म चार हम इसी मन सी डाले हैं आठ चम्म नार्वल को थें कि यहां देखिए एक इंच तर्ले डाल देते हैं खुस्बू इससे अच्छा आता है अच्छा लगता है रहें इसका और इसको हम 2-3 मिनट के बाद देखने हैं काटॉरी में की जैम तैयार हो कि नहीं तो जैम मेरा तैयार हो गया है अब यहां गयास के फिलेम बंद करके इसको ठंडा होने के लिए रखते हैं देखिए ठंडा हो गया एक डिबाम इसको हम रखे और इसको फ्रीज में रख देंगे तो आप कम से कम पांच महिना तक चला सकते हैं सुखा चम्मस से निकाल दीजिए तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए घर पर बनाईए जैम और खाई अपने बच्चों को फिलाईए तो बाए दोस्तों टिक के यार फिर मिलते हैं